नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम के तहत यदि कोई आवेदक या आरटीआई कार्यकर्ता, आरटीआई एक्टिविस्ट कोई सूचना आयोग में शिकायत वाद दायर किए हैं तो उन्हें किन किन बातों पर अवश्य ध्यान रखना चाहिए। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह के उपयोगी वीडियो आरटीआई भ्रष्टाचार को उजागर करने के लिए लोकायुक्त में शिकायत, लोक शिकायत निवारण केंद्र एवं निगरानी विभाग, सूचना आयोग, मानवाधिकार आयोग, इस प्रकार के आयोग में किस प्रकार शिकायत आप कर सकते हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ किस प्रकार लड़ सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से मैं बराबर आप लोगों को बताने का प्रयास किया करता हूं तथा जो भी कार्रवाई की जाती है उसकी प्रमाणित छाया प्रति, उस ऑर्डर शीट की प्रति को ही प्रमुखता से दिखाया जाता है। तो चलिए इसे एक लाइक भी कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर शिकायतकर्ता को इसकी जानकारी पहले से हो सके। तो इस चार बिंदुओं पर मैं बात आज करूंगा। शिकायत बाद में आप लोगों को किस-किस बिंदुओं पर ध्यान रखना चाहिए। जब भी आप शिकायत करें तो उस लोक सूचना पदाधिकारी का नाम भी आपको अवश्य पता रखना होगा। तो आप जिस भी विभाग में शिकायत करें, जिस भी विभाग में आप आरटीआई लगाएं, तो उस लोक सूचना का पदाधिकारी का पता अवश्य शिकायत बाद में भी लिखें। इतना ही नहीं, अब आयोग के द्वारा भी शिकायत बाद से उनका वर्तमान पता भी पूछा जाता है। आप लोग देखें, मैं इस चार बिंदुओं में से पहला बिंदु पर बात कर रहा हूं कि शिकायतकर्ता को आदेश दिया जाता है कि वे उस पदाधिकारी या कर्मचारी का नाम, वो वर्तमान पता जिसके विरुद्ध शिकायत की गई है को स्पष्ट करते हुए एक प्रतिवेदन के माध्यम से एक पक्ष में आयोग को संतुष्ट करें। जिस भी शिकायत बाद में आप जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी की शिकायत किए हैं, यदि उनका स्थानांतरण हो गया है, उसकी पदस्थापना दूसरे जगह हो गई है या उनका प्रमोशन दूसरे जगह हो गया है, तो उसका भी वर्तमान पता आपको ही बताना होगा। यह कुछ कठिन सा मालूम होता है और जब यह और अधिक कठिन तब हो जाता है जब लोक सूचना पदाधिकारी रिटायर हो जाते हैं तो उनके निवास स्थान का भी पता शिकायतकर्ता से ही आयोग द्वारा भी पूछा जाता है, जो कि एक गंभीर विषय है। ऐसा होना नहीं चाहिए।
लेकिन हम लोगों को पहले से सतर्क भी रहना चाहिए कि उनका वर्तमान पता, पदस्थापना या रिटायर कर गए हैं तो उनकी निवास स्थान की जानकारी अवश्य रखें। तो यह इन बिंदुओं पर मैं आज चर्चा कर रहा था। तो शिकायत को प्रमाणित करने के लिए उनके पास साक्ष्य है। आप ये जो भी आप शिकायत किए हैं उसको प्रमाणित करने के लिए आप सभी साक्ष्य को इकट्ठित कर रखें। यह दूसरा पॉइंट हुआ। तीसरा पॉइंट हुआ कि वे इस आयोग के समक्ष रखने को तैयार हैं, साक्ष्य को रखें के लिए तैयार हैं और उस साक्ष्यों की एक सूची भी आयोग को समर्पित करना होगा। पहला बात हो गया कि उसका वर्तमान पता या पदस्थापना की जानकारी रखना, उनका नाम भी पता रखना। दूसरा है कि पंद्रह दिनों के अंदर आयोग को एक प्रतिवेदन के माध्यम से संतुष्ट करेंगे कि उन्हें प्रमाणित करने के लिए उनके पास साक्ष्य है। तीसरा है कि उस साक्ष्यों की सूची आपको समर्पित करनी होगी। चौथी बात ध्यान देने योग्य बात है कि जो आप शिकायत किए हैं, जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी की जो भी शिकायत किए हैं उसकी प्रतिलिपि भी आप ठीक से समझ लें और उसके अनुसार से ही एक अपना प्रतिवेदन सुनवाई के पहले ही आयोग में पत्र के माध्यम से या मेल के माध्यम से या वहाँ जाके सुनवाई के तिथि के पहले ही अवश्य जमा करा दें, जिससे आपको सुनवाई में उस प्रतिवेदन के आलोक में बहस करने में आसानी होगी और अपना पक्ष आप प्रमुखता से रख सकेंगे। जय हिंद।